आदित्य-एल1 ने सफलतापूर्वक तीसरी बार बदली कक्षा। दो बार अभी और होगा अर्थ-बाउंड फायर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसरो ने ट्वीट कर बताया कि इस्ट्रैक सेंटर से आदित्य-एल1 के पृथ्वी की कक्षा बदलने का तीसरा चरण सफलतापूर्वक पूर्ण किया गया। ऑपरेशन के दौरान मॉरिशस, बंगलुरु और पोर्ट ब्लेयर स्थित इसरो के ग्राउंड स्टेशनों से मिशन की प्रक्रिया को ट्रैक किया गया। भारत के पहले सौर मिशन आदित्य-एल1 तीसरी बार कक्षा बदलने की प्रक्रिया को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने ट्वीट कर बताया कि बंगलुरु स्थित इस्ट्रैक आईएसटीआरएसी सेंटर से आदित्य-एल1 के पृथ्वी की कक्षा बदलने का तीसरा चरण सफलतापूर्वक पूर्ण किया गया। ऑपरेशन के दौरान मॉरिशस, बंगलुरु और पोर्ट ब्लेयर स्थित इसरो के ग्राउंड स्टेशनों से मिशन की प्रक्रिया को ट्रैक किया गया। इसरो ने बताया कि आदित्य-एल1 की नई कक्षा दो सौ किमी एक्स सेवन सेप विंडल सेवन सिक्स सेवन किमी है। पहले दो बार हो चुका है अर्थ-बाउंड फायर। इससे पहले 3 सितंबर को आदित्य-एल1 ने पहली बार सफलतापूर्वक कक्षा बदली थी। इसरो ने सुबह कर बताया था कि आदित्य-एल1 की अर्थ-बाउंड फायर किया था, जिसकी मदद से आदित्य-एल1 ने कक्षा बदली। वहीं इसरो ने दूसरी बार 5 सितंबर को अपनी कक्षा बदली थी। इसरो ने ट्वीट कर इसकी भी जानकारी दी थी। वहीं कक्षा बदलने का चौथा अभ्यास 15 सितंबर को लगभग। इसरो के अनुसार आदित्य-एल1 16 दिन पृथ्वी की कक्षा में बिताएगा। इस दौरान पांच बार आदित्य-एल1 की कक्षा बदलने के लिए अर्थ-बाउंड फायर किया जाएगा। इसी महीने हुई थी लॉन्चिंग। भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने 2 सितंबर को भारत के पहले सौर मिशन आदित्य-एल1 की लॉन्चिंग की थी। इसरो ने PSLV C fifty seven launch vehicle से आदित्य-एल1 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था। लॉन्चिंग आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से हुई थी। यह मिशन भी चंद्रयान थ्री की तरह पहले पृथ्वी की परिक्रमा करेगा और फिर यह तेजी से सूरज की दिशा में उड़ान भरेगा। 15 लाख किलोमीटर की दूरी तय करेगा। आदित्य एल जानकारी के अनुसार आदित्य एल एक अंतरिक्ष यान को सौर कोरोना, सूर्य की सबसे बाहरी परतों के दूरस्थ अवलोकन और एल वन सूर्य पृथ्वी लैग्रेंजियन बिंदु पर सौर हवा के यथास्थिति अवलोकन के लिए बनाया गया है। एल वन पृथ्वी से करीब 15 लाख किलोमीटर दूर है। तारों के अध्ययन में सबसे ज्यादा मदद करेगा। इसरो के मुताबिक सूर्य हमारे सबसे करीब मौजूद तारा है। यह तारों के अध्ययन में हमारी सबसे ज्यादा मदद कर सकता है।
इससे मिली जानकारियां दूसरे तारों, हमारी आकाशगंगा और खगोल विज्ञान के कई रहस्य और नियम समझने में मदद करेंगी। हमारी पृथ्वी से सूर्य करीब 15 करोड़ किमी दूर है। Aditya-L1 वैसे तो इस दूरी का महज एक प्रतिशत ही तय कर रहा है, लेकिन इतनी सी दूरी तय करके भी यह सूर्य के बारे में हमें ऐसी कई जानकारियां देगा जो पृथ्वी से पता करना संभव नहीं होता। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।